हलो प्रेंट्स, NDC News देख रहे हैं आप, मैं हूँ आपके साथ अर्शना कॉशल, NDC News हर बार आपके लिए लेकर आता है कुछ खास और स्पेशल स्टोरिज, तो दोस्तों देखना ये रहेगा कि आज NDC News में आपके लिए क्या है स्पेशल, आइए डालते हैं नज़र जन्दगी में कुछ चीजें ऐसी होती है, जिससे हमें भगवान की तरफ से संकेत मिलने लग जाते हैं कि हमारे साथ भविर्शे में क्या होने वाला है, दोस्तों भगवान की बनाई गई इस प्रकृती में बहुत कुछ समाया हुआ है, और इसी में हमारा अच्छा बुरा समय भी समाया हुआ है, हमें बहुत बार प्रकृती से भी अच्छे बुरे समय के संकेत मिलते हैं, जब भी आपका शुब समय आने वाला होता है, तो आपको भगवान से कुछ शुब संकेत मिलने लगते हैं, आज हम आपको इनी संकेतों के बारे में बताने जा रही है, जो आप आपके अच्छे समय की सूचना देता है, अगर आपको भी यह संकेत मिल रही है, तो समझ ले कि आपका अच्छा समय शुरू होने वाला है, तो चलिए जानते हैं अब इन संकेतों के बारे में, आप सुबह उठकर जब भी शीशे में अपना चहरा देखते हैं, तो अगर आप को अपने चहरे में कुछ परिवर्तन दिखाई देता है, या चमक दिखाई देती है, तो समझ जाए कि आपके अच्छे दिनों की शुरुआत होने वाली है, यदि सुबह सुबह अचानक से रिष्टेदारों से, या फिर आपने किसी को पैसा दिया हुआ है, और आपको वे पैलेंस और धन जमा करने में सफल हो जाए, तो समझे कि आपका शुबह समय शुरू होने वाला है, पर शुपक्षियों के द्वारा भी हमें शुबह संकेतों की प्राप्ती होती है, बंदर अगर आम की गुटली आपकी छट पर फेंकरे, बिल्ली घर में बच्चों को जन् प्राप्ती के चीज़ आपकी छट पर छोड़ जाए, तो यह बहुत ही शुबह संकेत होते हैं, हमारे शरीर के दाहिनी अंगों का फ़र्कना बहुत ही शुबह माना जाता है, दाहिने गाल, दाहिनी बाजू या दाहिने हाथ का फ़र्कना व्यक्ते की सुक समरिधी की ओर जिससे कि उसी प्रतेक शेत्र में बरकत प्राप्त होती है, आप सुबह जब भी घर से निकलते हैं, तो कोई भी पानी या दूद सी भरा बरतन लेकर आके सामने जाए, तो समझ जाए कि आपका समय बहुत शुबह बीतने वाला है, अगर आप सुबह की समय काम पर जा रहे ह और उस समय कोई बाला क्या कया हस्ता हुआ चेहरा लेकर आपके सामने आ जाती है, तो समझ जाए कि आपका दिन बहुत अच्छा जाने वाला है, और आप अपने काम में सफरता प्राप्त करेंगे.